नवकार milk sweets जैन साब की दुकान है रवडी और मलाई रोलगी अपने पास में रवडी विथ रोल भी आपने पास ये है हमारा रवडी विथ मलाई रोलगी ये है फूरा मलाई का इड्यम है रवकुद भी नहीं मलाई के लावा पढ़ा ही मलाई और हमेज चलते चलते मिलें नवकार मिल्क सुईट्स जैन साब की दुकान है तो चलते हैं चांते हैं कित्ती पुरानी है क्या-क्या है इंके पास और आनद ठाते हैं जो भी है सुफिरी वाला बेजबर पीस के वाजिवन है हाँजी प्रभू क्या नाम है आपका मयं के जैन बिया तो जैन साब कित्ती सत्त पुरानी दुकान है फ्ट्राइन दुकान है क्या-क्या सर्व करते हैं अब रबडी और मलाई रोले भी अपने पास में अच्छा रबडी विद अलग है और रबडी विद मलाई रूल आप चाहो तो अलग है तो हमें दोनों अलग अलग एक बार सब कर सकते हैं यह दोनों फिराब देने आपको यह हमारा रबडी विद मलाई रोल जी अच्छा तो हम इसे टेस्स करते हैं और बताते हैं तो बाई आपकी जो शॉप है वो कित्ते वजे से कित्ते वजे तक रहती है जाएं आपकी खुद बनाई है यह पुरा हुममेड है यह अच्छा बनाते है बनाते है और दूध वगरा कहा से पौन सी परियर्ट के आथा अपना तो इस मलाई रोल में भाई च्या डालते है आप? मैं पूरा मलाई ताइम है अपने कुछ भी नहीं मलाई के लावा है कड़ाई जुछ पॉलाई जुछ तो इसकी कॉस्ट यह थी कब की? 45 ज़ल बीपॉर माने भाई तो शॉप बंदब सातो पूंपी है? ताड़ चारो ताइम है अज़ा अज़ा है हर दिन मतला है? परडे पोटी आपने मतला है? 45 45 ज़ीष बीच पर गष्ण ज़ीच बैटी ते इक वहतरी सेज आईे खाईे और मीठा तो अगर मैं बताऊँ मुझा बिनिमम मतलाब इसा है जो ओवर नाओ, क्योंकि आम कार्वे हम ब्रस्वलाइज तरहीं कि खाते हैं, अच्छी अगर हो नहीं है तो बहुत मिश्ची हो जो बहुत मिश्ची हो जो बहुत बालन्स निठा है, कड़ाई हुई मलाई है, एक्स्रा पैट वादी है, जो बेस हो ची नहीं है, लेकि मैं हुई झालन्स